जय हिंद दोस्तों, मैं राकेश शर्मा अपने यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के वीडियो में CRPF head constable ministerial के बारे में आपको अवगत कराना चाहूँगा कि CRPF head constable ministerial post के लिए कैसे अप्लाई करना है, क्या-क्या आप योग्यता चाहिए, कितना फिजिकल स्टैंडर्ड होता है, किस प्रकार से टाइपिंग टेस्ट होता है, किस प्रकार से ज्वाइनिंग मिलती है, कैसी ट्रेनिंग होती है और इसकी क्या ड्यूटियाँ होती हैं। तो करते हैं शुरू आज का वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक अनुरोध कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि भविष्य में मैं कोई भी वीडियो डालूँ वो आप तक आसानी से पहुंच सके। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज का वीडियो। तो दोस्तों, CRPF head constable ministerial के लिए ये एसएससी के थ्रू नहीं होती है, ये जो भर्ती होती है ये सीआरपीएफ डिपार्टमेंट अपने लेवल पे इसको भर्ती करता है। अगर आप CRPF HCM के अंदर जाने के लिए इच्छुक हैं तो इसमें आपको फिजिकल स्टैंडर्ड भी बहुत नॉर्मल होता है और अगर हम योग्यता की बात करें तो आपको टेन प्लस टू पास होना चाहिए। अगर आप बारहवीं पास हैं तो चाहे आप कितने परसेंटेज मार्क्स आपके हों तो आप CRPF HCM में ज्वाइन कर सकते हैं। आपने फॉर्म अप्लाई कर दिया, आपको फिजिकल के लिए जब बुलाया आता है तो इसमें फिजिकल में सिर्फ आपका हाइट, वेट, चेस्ट, पीएसटी होता है। तो इसमें आपको भाग दौड़ जैसे एस एस सी जी डी या आप आर्मी की भर्ती की बात करें तो जितना हार्ड फिजिकल होता है एचसीएम में इतना हार्ड फिजिकल नहीं होता है। इसमें सिर्फ का मेजरमेंट चेक होता है, हाइट वेट चेस्ट। गर्ल्स के लिए हाइट और वेट चेक होता है। और गर्ल्स के लिए तो ये नौकरी बहुत ही अच्छी नौकरी है। जिन लड़कियों का सपना है कि मुझे फोर्स के अंदर जाना है तो ये आपको दोनों प्रकार की फीलिंग भी दे देता है, फोर्स की भी और सिविल की भी। बहुत अच्छी पोस्ट है। तो जैसे आपका फिजिकल के टाइम पे आपको बुलाते हैं तो उसके साथ ही आपके डॉक्यूमेंट वेरीफाई भी होते हैं, जैसे कि आपका मार्कशीट हो गया, आपका पहचान पत्र, आपकी डोमिसाइल जैसे मूल निवास प्रमाण पत्र, आपका जाति प्रमाण पत्र, ये सभी चेक होते हैं। अगर इसमें हम बात करें उम्र की तो इसमें 18 से लेकर 25 तक जनरल की, ओबीसी की 28 तक और एससी एसटी की 30 साल तक की एज होती है अप्लाई करने के लिए। उसके बाद में जैसे आपका फिजिकल हो जाता है तो आपका रिटन टेस्ट के लिए बुलाते हैं। रिटन टेस्ट 200 नंबर का होता है, जिसमें 50 नंबर का रीजनिंग, 50 नंबर का मैथ, 50 नंबर का इंग्लिश और हिंदी ऑप्शन और 50 नंबर का आपका जीके होता है। इसके बाद में एक सेकंड पेपर होता है 25 नंबर का, जिसमें आपको एक एसे और एक लेटर लिखना होता है। तो ये 225 नंबर का आपका पेपर होता है। जैसे आप पेपर क्लियर कर देते हैं, वैसे अगर आपकी थोड़ी बहुत भी तैयारी है तो पेपर इतना हार्ड नहीं होता है, आप क्लियर कर सकते हैं। पेपर क्लियर करने के बाद इसमें जो सबसे बड़ा पहाड़ है एचसीएम पोस्ट के लिए वो होता है टाइपिंग टेस्ट।
टाइपिंग टेस्ट में मैक्सिमम बंदे फेल होते हैं, क्योंकि सब ये लोग सोचते हैं कि जैसे मैं फिजिकल करके आऊँगा, उसके बाद रिटन टेस्ट पास कर दूँ, उसके बाद मैं टाइपिंग की तैयारी करूँ। और टाइपिंग एक ऐसी चीज़ है कि अगर आप प्रैक्टिस करते रहते प्रैक्टिस करते रहते हैं तब तो आप क्लियर कर देते हैं। अगर आपकी प्रैक्टिस छूट गई या आप तैयारी नहीं कर रहे हैं तो आप टाइपिंग में पास नहीं हो सकते हैं। तो इसमें जो सबसे बड़ा पहाड़ तो टाइपिंग टेस्ट का है। टाइपिंग टेस्ट में अगर आप हिंदी में टाइप कर रहे हैं तो आपको 30 वर्ड पर मिनट चाहिए, और अगर आप इंग्लिश में टाइपिंग कर रहे हैं तो 35 वर्ड्स पर मिनट चाहिए। तो इसके लिए कम से कम आपको 40, 35, 40 की स्पीड आए तब जाके आप पास कर सकते हैं, और उसके अंदर भी आपका एक्यूरेसी भी ज़्यादा होनी चाहिए। तो इसके लिए आपको टाइपिंग की पहले से तैयारी रखनी पड़ेगी। जैसे आप फॉर्म अप्लाई करते हैं तो टाइपिंग की तैयारी आप शुरू कर दें। फॉर्म अभी निकलने वाले हैं, लगभग 1100 पदों पर भर्ती निकलने वाली है। उसके बाद में जैसे आप टाइपिंग टेस्ट पास कर देते हैं उसके बाद में आपको मेडिकल के लिए बुलाया जाता है। मेडिकल की अगर हम बात करें तो जो एसएससी जीडी और आर्मी का जो मेडिकल होता है उससे थोड़ा हल्का मेडिकल होता है, इसमें कुछ रियायतें दी जाती हैं। मेडिकल आपका क्लियर अगर हो जाता है तो आपको ज्वाइनिंग मिल जाती है और CRPF HCM post के ऊपर आपकी ट्रेनिंग शुरू हो जाती है। अगर हम ट्रेनिंग की बात करें तो एसएससी जीडी की ट्रेनिंग में लगभग आप मान के चलो एक साल लग जाती है, लेकिन इसकी एचसीएम की ट्रेनिंग मात्र तीन महीने की होती है। तो इसमें ज़्यादा ट्रेनिंग में भी भाग दौड़ ज़्यादा लंबे ट्रेनिंग नहीं है। उसके बाद में आपको डायरेक्ट हेड कांस्टेबल के पोस्ट के ऊपर आपको ज्वाइनिंग दी जाती है और आप ड्यूटी के लिए तैयार हो जाते हैं। ड्यूटी की अगर हम बात करें तो हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्री की ड्यूटी एक क्लर्क ड्यूटी होती है। इसमें आपको जो यूनिट लेवल पे अगर आपकी पोस्टिंग है तो यूनिट लेवल के जवानों का वेतन, भत्ते, उनका रिकॉर्ड्स रखना, इन सब की आपको ड्यूटी दी जाती है। अलग अलग ड्यूटियाँ होती हैं, सबको जितने भी डिपार्टमेंट के अंदर एचसीएम होते हैं सबको अपनी अलग अलग ड्यूटी दी जाती है, जो कि एक बहुत ही आसान ड्यूटी होती है, जिसके अंदर आपको सिविल और आपको डिफेंस दोनों की आपको फीलिंग्स आती है। तो ये था आज का वीडियो। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो एक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय हिंद।